सो फ्रेंड्स वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पे रिलीज़ यहाँ पे कर दी गई। रिक्रूटमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। सबसे पहले आप लोग हेडिंग पढ़ें, लिखा है IIT Mandi. तो दोस्तों Indian Institute of Technology Mandi Himachal Pradesh, इनके द्वारा रिक्रूटमेंट यहाँ पर जारी हो चुका है। जैसा कि आपको मालूम है आईआईटी की जितनी भी वैकेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल पर रहती है। केंद्र सरकार की जॉब आपके यहाँ पर रहने वाली है। देखिए एडवर्टीजमेंट नंबर आपको यहाँ पे दिया जा रहा। लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है 10 मई 2023 को ये जानकारी अभी हाल ही में ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही। दोस्तों वेरियस अलग अलग पोस्ट इसमें आप पे शामिल की गई। इसमें स्टाफ नर्स के लिए वैकेंसी है, साथ ही साथ लैब टेक्नीशियंस की इसमें यहाँ पे वैकेंसी है, साथ ही साथ Pharmacist का भी रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहेगी। तो इसमें nursing candidates, MLT candidates, pharmacy candidates, सभी तरीके के कैंडिडेट्स इसमें यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और बताना चाहता हूँ ये All india vacancy रहेगी। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट बिल्कुल आप लोग इन वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप लोग जो है मेल कैंडिडेट हो, चाहे आप लोग यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट हो। और दोस्तों इसके लिए आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे, आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और इसी तरीके से आगे की वैकेंसीज की जानकारी के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, स्वास्थ्य विभाग की All india vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो IIT Mandi Himachal Pradesh, इनके द्वारा ये ऑल इंडिया रिक्रूटमेंट यहाँ पर रहेगा। बात करते हैं जो इन्फॉर्मेशन टेबल में आपको इसमें यहाँ पे दी जा रही। तो देखिए टेबल में चार अलग अलग तरीके के पदों को इसमें आप पे इंट्रोड्यूस कर दिया गया। सबसे पहली जो पोस्ट है ये रहेगी मेडिकल ऑफिसर की। मेडिकल ऑफिसर के इसमें यहाँ पे दो पद हैं, एक पद ओबीसी में है, एक पद इसमें अनरिजर्व के लिए रहेगा। मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे 40 रखी गई, लेवल 10 आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद देखिए इसी के नीचे सेकंड नंबर पे लिखा है स्टाफ नर्स। तो दोस्तों स्टाफ नर्स की वैकेंसी भी आ चुकी है। स्टाफ नर्स के इसमें दो पद इंक्लूड किए गए, एक अनरिजर्व के लिए, एक ओबीसी के लिए। इसमें जो है आपकी जो एज लिमिट 35 साल मैक्सिमम होनी चाहिए, लेवल 6 आपको इसमें तनख्वाह मिलेगी। इसके बाद देखिए लिखा है Pharmacist. तो Pharmacist की वैकेंसी भी आ चुकी है, एक ही पद है अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए और इसमें 30 साल उम्र मैक्सिमम यहाँ पे एज रखी गई। लेवल 5 इसमें आपको यहाँ पे वेतन मिलने वाला है। इसके बाद जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट मेडिकल, तो ये एमएलटी कैंडिडेट्स लैब टेक्नीशियन की पोस्ट हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। इसमें दोस्तों एक पद शामिल किया गया अनरिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट के लिए, इसमें 30 साल उम्र रखी गई है, लेवल 4 इसमें आपको सैलरी मिलने वाली है। तो कुल मिला के इसमें 6 पद इसमें इंक्लूड यहाँ पे कर लिए गए हैं। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो जल्दी से मैं आपको क्वालिफिकेशन समझा देता हूँ। तो मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए एमबीबीएस की क्वालिफिकेशन चाहिए, पीजी डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं मेडिसिन फील्ड में आप लोग भी अप्लाई करें, एमडी एमएस जो कैंडिडेट्स हैं मेडिसिन में वो भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो, 3 साल का आपको यहाँ पे डिप्लोमा मांगा जा रहा है। तो Gnm डिप्लोमा कैंडिडेट्स बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन भी इसमें आप लोगों से कंपलसरी बोला गया है। रजिस्ट्रेशन किसी भी राज्य का हो, Nursing काउंसिल के अंतर्गत आप लोग जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन रखते हो। और इसमें एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है हॉस्पिटल का, किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल का हो या फिर स्टेट Nursing काउंसिल के अंतर्गत जो है ये आपका एक वर्ष का जो है आपका यहाँ पे अनुभव यहाँ पे रहना चाहिए। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है रिकॉग्नाइज्ड रहना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्था से ये आपके यहाँ पे कंप्लीट होना चाहिए। इसके बाद Pharmacist के लिए वैकेंसी है और डिग्री डिप्लोमा इन फार्मेसी, तो इसमें बी फार्मा कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और जो डी फार्मा कैंडिडेट्स हैं आप लोग भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और Pharmacist का जो है आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी आप लोगों से मांगा जा रहा है, तो फार्मेसी काउंसिल में आप लोग जो है रजिस्टर्ड होंगे तो बिल्कुल आप लोग आवेदन कर पाएंगे। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी अप्लाई कर पाएंगे। डिजायरेबल बोला गया है, कंपलसरी आपको नहीं बोला गया। इसके बाद लैब टेक्नीशियन की जो पोस्ट है जूनियर लैब असिस्टेंट की, इसमें डिग्री डिप्लोमा, तो इसमें D M L T candidates apply कर सकते हैं, साथ ही साथ B M L T candidates भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें दोस्तों जो है आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए, तो आप लोगों को जो है सेंट्रल गवर्नमेंट एजेंसी या फिर स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत आपके पास यहाँ पे पैरामेडिकल का आपके पास यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होगा, आप लोग यहाँ पे आवेदन करें। थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज भी आपको होना चाहिए। एक्सपीरियंस है या फिर नहीं है अच्छी बात है, और ये कंपलसरी नहीं बोला गया है, डिज़ायरेबल आपको ये बोला गया है। इसके लिए दोस्तों देखिए आप लोगों को नीचे एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, आपकी फ़ीस का पेमेंट किस तरीके से आपको इसमें यहाँ पे करना है। तो देखिए आपको सबसे पहले कैटेगरी वाइज जानकारी दे दी गई है, आपको यहाँ पे बता दिया गया कितना फ़ीस का पेमेंट आपको यहाँ पे करना होगा। और यहाँ पे दोस्तों देखिए उम्मीदवार को एस बी I collect के माध्यम से शुल्क का भुगतान करना है और यह खाता IIT Mandi के बैंक खाते में विवरण इस प्रकार है। तो ये आपको बैंक की डिटेल्स आपको इसमें यहाँ पे दे दी गई है और यहाँ पे आपको ये फ़ीस का पेमेंट आपको करना होगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आप लोगों को यहाँ पे समझा दिया गया है, तो आपको यहाँ पे फ़ीस का पेमेंट भी करना है। और इसके लिए दोस्तों देखिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। अभी मैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की ओर भी ले चलता हूँ। सबसे पहले आप लोग इसकी लास्ट डेट देख लीजिए। देखिए 10 मई से 30 मई तक का समय आपको दिया जा रहा है, तो काफ़ी पर्याप्त समय आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन करना है। अब मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट की ओर भी ले चलता हूँ, तो बिल्कुल आप सब आप सभी लोग इस पर देख सकते हैं। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और आपको करियर्स के सेक्शन में जाना होगा। करियर्स के सेक्शन में जैसे आएंगे नीचे की तरफ, या फिर देखिए होम पेज पे ही आप लोगों को नीचे जो है लिखा हुआ है करंट ओपनिंग्स, तो उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको जानकारी मिल जाएगी advertisement for the various post, non teaching post, Staff positions in medical unit in the institute और लास्ट डेट देखिए तीस मई। तो इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे, नोटिफिकेशन आप लोगों का ओपन यहाँ पे हो जाएगा। और यदि आप लोगों को लिंक नहीं मिल पा रही हो आवेदन करने की तो देखिए इसी पे आप लोग जो है नोटिफिकेशन से इसको डाउनलोड सॉरी इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे, आप लोगों का रिक्रूटमेंट का सेक्शन ओपन हो जाएगा। सारी जानकारी आप लोग जो है ऑफिशियल इसमें यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। तो ये वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ यहाँ पे कवर की। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तीस मई 2023 शाम के पाँच बजे तक इस डेट तक का आप लोग याद रखना। आप लोग यदि फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो जल्दी से आप लोग यहाँ पे आवेदन कर दें। आप चाहें तो वीडियो को लाइक भी कर दें। अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को बिल्कुल आप लोग इस वीडियो को शेयर कर देना है। आपके व्हाट्सएप पर जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं जो इन पोस्ट से यहाँ पे जुड़े हैं, जिनके पास ये क्वालिफिकेशन है, सभी को ये वीडियो शेयर कर दें आपके व्हाट्सएप में। और जितने भी आपके ग्रुप्स हैं आप लोगों को उन ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर कर देना है। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से Nursing और पैरामेडिकल स्टाफ की All india vacancy की जानकारी आगे आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.